बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब खैरियत से हों। Kabhi Ranjishein Kabhi Qurbatai रीड करेंगे। इसकी जो राइटर हैं वो हैं अबिया अली। बहुत ही खूबसूरत और ज़बरदस्त नावल है, आपने ज़रूर रीड करना है और मुझे कमेंट्स बॉक्स में लाज़मी बताना है कि ये नावल आपको कैसा लग रहा है। अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो अब चलते हैं वीडियो की तरफ। आखिर अरीबा ज़मान जी पे वो वक्त आ गया था। वो बहुत घबराई हुई थी जब निकाह ख्वान रजिस्टर लेकर आया था। अरीबा ज़मान बिनते ज़मान आपको दस लाख हक महर के एवज़ ज़ावर मीर खान मीर बिन मीर अली ख़ान से ये निकाह कबूल है। उसकी सारी हिस्से मर चुकी थी, वो बोल नहीं पा रही थी। मौलवी के तीन बार पूछने पर भी वो ना बोली थी। मौलवी ने फिर से अल्फाज दोहराए, अरीबा ज़मान बिनते ज़मान आपको दस लाख हक महर के एवज़ ज़ावर मीर बिन मीर अली ख़ान से यह निकाह कबूल है? जी कबूल है, कबूल है, कबूल है। कांपते हाथों का कांपते लबों से वजूद से बी जान के हाथों के दबाव वो अपना आप एक अजनबी ना के नाम कर चुकी थी। रुखसती का वक्त आया, उसका दिल तो जैसे मातम करने पर आया था। इस हवेली को छोड़ने पर उसका दिल नहीं था। उसका जैसा भी वक्त गुजरा था, अच्छा हो या बुरा, लेकिन गुजरा था। अच्छा अच्छी यादें भी लेकर जा रही थी और बुरी भी। पहले अनाबिया के गले लगकर ऐसी रोई के बामुश्किल ईशल ने इलादा करवाया था और अब ईशल के गले लगने के बाद भी जान ने इसे खुद गले लगाया था। माँ नहीं हूँ तुम्हारी, लेकिन फिर भी दिल फट रहा है। हो सके मेरी गलतियों पर माफ़ करके जाना। मुझे मेरी दुआ है कि मेरी एक अच्छा वक्त तुम्हारा मुंतज़िर है। शाहज़र ने आखिर में हाथ फेरा था। अपने दिल में हज़ार वसवसे रखे वो शाहज़र के संग रुखसत हो गई थी। We go आगे आगे रवां दवां थी। ज़ावर मीर खान आगे ड्राइव कर रहा था। वो जालीदार घूंघट से बागौर उसको देख सकती थी। उसने चोर नज़र इस पे डाली जो कि बहुत संजीदगी से गाड़ी ड्राइव कर रहा था। उसकी निगाह विंडो स्क्रीन पर थी। वो सफ़ेद कुर्ते में मलबूस रवायती शाल ओढ़े हुए थी। अनाबिया से ही कह रही थी कि वो ईशल की तरह प्यारा है। वो सच में कोई रियासती शहज़ादा लगा था। दोनों बहन भाई खूबसूरती की आला मिसाल थी और सबसे ज़्यादा तो बारोब शख्सियत के मालिक तो मीर सरदार मीर अली ख़ान ख़ुद थे। वो दोनों बाप बेटा बेटे का मुआजना करने लगी थी जो साथ खड़े भाई लगते थे। वो उसकी शानदार शख्सियत देखकर अपना आप में एहसास कमतरी महसूस करने लगी थी।
और अपने सारे सितम याद करने करने लगी जो उसने ईशल पे किए थे। दो घंटे हो गए। रास्ता ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा था। मुलाजमा उसके साथ बैठी अगली गाड़ी में सरदार मीर अली ख़ान और बिस्मा बेगम थी। दो घंटे हो गए थे रास्ते, रास्ता पता नहीं कितना बाकी था। तकरीबन ढाई घंटे बाद बारात गांव पहुंची थी। अरीबा ने देखा गांव के कुछ लोगों ने असला उठाया हुआ था। वो फायरिंग कर रहे थे, शायद खुशी की वजह से। अब तो अरीबा के दिल में डर बैठ गया क्योंकि फायरिंग वाली रस्म तो बदले की अलामत हुआ करती थी। वो सोचने लगी कि शायद इसीलिए कर, कर रहे हैं कि वो जीत चुके हैं कि सरदार ज़ावर भी बदले में सरदार शाहज़र यूसुफज़ई की बहन को ले आया है। हवेली पहुँचे तो शाम के साए गहरे होने लगे। हवेली तो पूरी की पूरी चमक रही थी। ये जदीद मॉडर्न तर्ज की हवेली थी। गाड़ी गाड़ी रोकी तो ज़ावर ने अपनी गाड़ी रोकी। अरीबा यूसुफज़ई की हालत गैर होने लगी थी। हवेली उस उनकी हवेली से भी काफ़ी बड़ी थी और जिस तरह बीबी कह रही थी कि ये शादी सादगी से होगी तो इस तरह बिल्कुल भी नहीं था। पूरी हवेली सजी हुई थी। कुछ मनचलियाँ लड़कियाँ मनचलियाँ लड़कियाँ पकड़ पकड़ कर ले जाने लगी। उसे हवेली में ईशल का पहला दिन याद आया। उसके जहन में वो तमाम मंज़र घूमने लगे थे जब ईशल के सर से उसने दुपट्टा उतरवाया था। ये सोच आते ही उसने अपने दुपट्टे को सख्ती से पकड़ लिया। वो बोल्ड बहुत बोल्ड रहने वाली लड़की थी। अब तेज़ तारी ऐसी हवा हुई कि हाथ कांपने लगे। इससे ये डर लगने उससे ये डर लगने लगा जो ईशल जो सलूक ईशल के साथ किया गया कहीं इसके साथ ना हो जाए। वो धक्कों की मुंतज़िर थी। वो सोचने लगी अब इसकी ज़ात को भी गाली बना बनाया जाएगा। क्या रात को बारह बजे बाहर लाउंज में सोएगी? वो ही सोचों में गुम थी। लड़कियों ने उसे लाउंज के सोफे पर बिठाया था। एक तरफ गांव की कुछ औरतें गाने गा रही थी। ज़ावर की मामा इसके पास आई और इसके सर पर से कुछ पैसे वार के गाने वालियों के को दिए और इसके माथे पर प्यार किया था। सरदार मीर अली ख़ान ने भी इसके सर पर हाथ फेर कर पैसे थमाए। वो इनके हाथ फेरने से डर गई थी। वो तो किसी ताने थप्पड़ की मुंतज़िर थी, पर जिससे उसकी शादी हुई वो तो उसे नज़र नहीं आया। ये सोच आते ही इसका दिल फिर से लरज़ उठा था। मुख्तलिफ़ रस्मों के बाद उसे कमरे में पहुँचाया गया था। कमरा भी आला ज़ौक़ का मुँह बोलता सबूत था। वो कुछ वो बहुत खुला शानदार बेड रूम था। इसकी बड़ी सी तस्वीर सामने दीवार पर आवेज़ां थी। वो रूम को देखती रही। उसको बैठे तीन घंटे से ऊपर हो गया था, पर वो अभी तक नहीं आया था। अब ये रिश्ता उसे और बोझिल लगने लगा। वो उसका इंतज़ार करना भी नहीं चाहती थी।
आंटी के कहने कहने और समझाने पर वो बैठी थी। वो खुद इस रिश्ते के लिए राज़ी नहीं थी क्योंकि उसे अपने वजूद से घिन आती थी। वो इस वाक़या के बाद खुद को रातों में उठकर धोती के इसके वजूद से इसके हाथों की गलाज़त उतरे, लेकिन तब वो मुतमईन न हो पाती थी। वो इधर ही नीम दराज हुई उसकी आंख लग गई थी। ज़ावर मीर ने कमरे में कदम रखा तो उसको सोते हुए पाया था। वो आज बहुत प्यारी लग रही थी, गोया रूप तो इस पे टूट के आया था। उसकी गंदमी रंगत खिली खिली पुरकशिश लग रही थी। दुपट्टा दबाए अपने हाथों में ज़ोर से भेजा हुआ था। जब हर इल्ज़ाम से बरी होने के बाद वो ईशल से मिलने गया तो उसे सीढ़ियों पर बैठी एक लड़की नज़र आई थी। उस लड़की की आंखों में इतना दर्द था, ज़ावर मीर अली ख़ान साकत रह गया रह गया था। उसे लगा वो इसकी मुलाजमा होगी क्योंकि वो लड़की जो भी थी बहुत बिखरे हुली बिखरे हुलिये में अपने आप से बेनियाज बैठी थी। ईशल के कहने पर पता चला कि वो शाहजर की कज़न है। ईशल ने उसकी हकीकत बताई। वो कहने के काबिल ना हुआ। फिर उसी की ख्वाहिश पर रिश्ता हवेली ले जाया गया था। वो कुछ देर उसको देखता रहा, फिर इस पे फिर पास लिबास चेंज करने चला गया था। चेंज करके आया तो वैसे वही सो रही थी। वो इसके पास जाके बैठ के फुर्सत से देखने लगा जो कि टांगे समेट के सोई हुई थी। थोड़ी देर को उसको तकता रहने के बाद उसने आगे बढ़ के उसके दुपट्टे को हाथ की कैद से आज़ाद करवाना चाहा कि वो आराम से सो सके। पता नहीं कैसे अरीबा की आंख खुल गई थी। अपने सामने पर लंबे चौड़े वजूद को देखकर इसके मुंह से एक चीख निकली। फिर वो ख़त्म फिर ना ख़त्म होने वाले चीखों का सिलसिला शुरू हो चुका था। रात के गहरे सन्नाटे इसकी चीखने इतनी चीखें इतनी ऊंची थी कि इस हवेली के मालिक क्या नौकर भी जाग उठे थे। ज़ावर मीर खान मजबूत असाब का मालिक और बहुत क़ुव्वत बर्दाश्त हौसला रखने वाला इंसान था। कुछ ही पल में उसके बालों के खूबसूरत स्टाइल का हशर हो चुका था। बालों में लगे फूल पत्ती पत्ती होके बेड पर और कुछ इसके लहंगे पर पड़े थे। लिपस्टिक फैल चुकी थी। मस्कारे और आई शेड का हशर नशर हो चुका था। पूरे मेकअप का हाल बहुत ख़राब था जो जो बहुत नफीस तरीके से किया गया था। दुपट्टा उतर कर बेड से नीचे पड़ा हुआ था। वो ऐसे ही बालों को खींच रही थी। ज़ावर को समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करे। फिर एकदम से इसके करीब सोता सख्ती से अपना हाथ इस पर जमा गया। बाहर दरवाज़ा दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से बजाया जा रहा था। क्या क्या हुआ है बेटा?
बाहर से बिस्मा बेगम और मीर अली ख़ान की बहुत घबराई हुई आवाज़ आई थी। कुछ नहीं हुआ। ये मोहतरमा छिपकली देखकर डर गई थी। ज़ावर ने इनको किसी तरीके से भी मुतमईन करके भेजा था। वो नहीं चाहता था कि कोई उसे इस हुलिये में देखे और वो अपने हाथों से इसका हाथ हटाने लगी जिसका चेहरा दरवाजे की तरफ था। खामोश, मैं हाथ उठाने लगा हूँ, आपकी आवाज़ नहीं आनी चाहिए मुझे। वो अपने अपने को अपना लहजा हत्तुल मुकद्दर नरम रखने की कोशिश करता हुआ बोला था। एक हाथ इसकी कमर के गिर्द लपेटा और दूसरा इसके मुंह पर जमा जमा हुआ था। वो इसकी ज़रा सी कुर्बत इसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ा रही थी। इसके परफ्यूम की खुशबू, उसका आहिस्ता मगर सख्त लहजा। वो बिल्कुल सहम कर रह गई थी। सुर्ख रोती आंखों से वो उसको देखने लगी थी। ज़ावर ने भी एक निगाह इस पर डाली जो कि बग़ैर दुपट्टे के बिखरे हुलिये में इसके करीब थी। उसके हल्के से गहरे गले को देखता वो अपनी निगाहें फेर के उठ खड़ा हुआ था। मुकम्मल हुकूक रखने के बावजूद भी उसने उसे छुआ नहीं था। नीचे ज़मीन पर दुपट्टा पड़ा अपनी नाकदरी को रो रहा था। उसने दुपट्टा उठाकर उसे पकड़ाया जो अपनी सांसें दुरुस्त करने की कोशिश में थी। उठकर अपना हुलिया दुरुस्त कर लें, ये ना हो कि आपको फिर से दौरा पड़ जाए और अब की बार पूरी गांव पूरा गांव उठकर आ जाए। मेरे माँ बाप तो मुझसे मुतमईन हो गए थे। गांव वालों ने तो ये समझना है कि मेरी नीयत में कोई फ़ॉल्ट था। मैं फिर मैं किस किस को सफाइयाँ देता फिरूँगा। फिर उन्होंने डंडे से मेरा बरकस निकालना है। वो इसकी तंज़ भरी आवाज़ पे जी भर के शर्मिंदा हुई थी। वो वॉशरूम चली गई थी। पीछे ज़ावर सोफे पे लेट गया था। तकरीबन दस मिनट बाद वो हल्के ब्लू स्काई कलर के सूट में बाहर निकली थी। ऊपर ब्लैक रंग की शाल की हुई थी। उसने ज़ावर की तरफ देखा जो उसी की तरफ देख रहा था। उसे ऐसे लगा जैसे वो कह रहा हो, अब खुश मुझे यहाँ पर बिठाकर। आप बेड पर सो जाएं, आप सोफ़े पर अनकंफर्टेबल होंगे। मैं सोफ़े पर सो जाऊंगी। वो अपनी निगाहें झुकाकर बड़ी मुश्किल से हिम्मत करके बोली थी। शुक्र है आपको चीखों के अलावा बोलना भी आता है। आप बेड पर सो जाएं। वो उसकी बात को काट कर बोली थी। हाँ, ताकि मेरे ससुराली कल बंदूकें लेकर पहुंच जाएं कि आपकी हिम्मत कैसे हुई हमारी बेटी के बेड पर सोने की। वो उससे कुछ देर पहले हुई होने वाली चीखों पे ताने दे रहा था। उसके तंज़ पर उसका चेहरा लाल हुआ था। उसको शर्मिंदा देखकर उसको कुछ देर देखकर उसे कुछ याद आया था। ये ले जाए आपकी अमानत। वो पॉकेट पॉकेट से मुंह दिखाई निकालते हुए बोला था। अरीबा तो इसके ऐसा करने पर परेशान सी खड़ी उसको देखने लगी थी। कसम से ऐसे ना देखे, मैं ज़रूर आपके पास आके आपको ये रूनुमाई का तोहफ़ा देता, पर आपके अगले रद्द-अमल से डर रुक जाता हूँ कि कहीं फिर से आपकी चीखें मेरे गांव वालों को परेशान ना कर दें।
उसके तासरात बहुत संजीदा थे, मगर उसकी आंखों का वो कुछ नहीं कह सकती थी। वो पहले तो जी भर के शर्मिंदा हुई, फिर दांत पीसती बेड पे जाकर लेट गई थी। उसे खुद पर गुस्सा था कि वो क्यों चीखी थी। अब वो शख्स सारी ज़िंदगी इसका सारी ज़िंदगी उसका मजाक उड़ाएगा। जबकि दूसरी तरफ मीर को पता था कि उसकी ज़रा सी कुर्बत पर उसकी जो हालत हुई थी वो उस पर गुज़रे हादसे को जानता था। इसलिए उसने तंज़ भर तंज़ भरे अल्फाज के कहे थे। उसे समझ आ गई कि अपने एक दिन की दुल्हन को कैसे नॉर्मल रखना है। शाहज़र यूसुफज़ई से देखना मुहाल हो गया था। अगर ईशल के सगे माँ बाप उसे इस हालत में देख लेते तो पहचान न पाते। लेकिन शाहज़र का इश्क ही तो था जो उसे। वो इसके पास आई और थोड़ी सी ऊपर हुई, लेकिन उसका कद नहीं पहुंच रहा था। शाहज़र उसकी ख्वाहिश समझता नीचे झुका। इसलिए क्योंकि आप पर ये रंग जचता है। वो उसकी कुशादा पेशानी पर प्यार देकर बोली। मैं तो आपसे मज़ाक करती रहती हूँ। इसके चेहरे की शादाबी देखकर वो शाहज़र इसके पास हुआ था और उसका दुपट्टा खोल दिया। दुपट्टे के खुलते ही स्याह सिल्की बाल नीचे कंधों पर आ पड़े। वो इसके बालों में मुँह छुपाने लगा, जिसकी वजह से ईशल उसकी पहुंच से दूर हुई। पहले आप कपड़े चेंज कर लें, इतने ज़्यादा फ्री ना हो मुझसे। मुझे खुद भी तैयार होना है और बीजान को भी तैयार होने में हेल्प करवानी है। वो ये कहती हुई जिस तेज़ी से अंदर आई उसी तेज़ी से बाहर निकल गई थी। बीबी जी, ये बीजान के कपड़े परवीन ने उसे दिए। वो कपड़े उठाकर बीजान के कमरे में गई। वो तस्बीह पढ़ रही थी। बीजान, ये कपड़े चेंज कर लें। वो मसरूफ़ से अंदाज में इनको कपड़े देते हुए बोली। इधर आओ, मेरे पास बैठो बच्चे। बीजान ने शगुफ्ता लहजे में उसे अपने पास बुलाया था। वो इसके पास बैठ गई। पता है, जब अलियान मुझसे बिछड़ा था मेरे दिल के टुकड़े टुकड़े हो गया हो गया था। ऐसे लगता था मेरी दुनिया उजड़ गई है। फिर अनाबिया की जो हालत हुई, मेरे बस से हर चीज़ बाहर थी। अनाबिया और अरीबा छोटी सी थी।
मेरी दुनिया उजड़ गई थी। फिर अनाबिया की जो हालत हुई मेरे बस से हर चीज़ बाहर थी। अनाबिया और अरीबा छोटी सी थी उस वक्त उनको मैं मैंने पाला था। अरीबा पर समझ अरीबा समझदार थी, बातें समझती थी। अपनी माँ के मरने के बाद जब वो मुझसे बदतमीज़ी करती मैं उसे डांट भी देती और मारती भी और उसकी माँ के बारे में भी बुरा भला कह देती। मुझे उस वक्त अपने लहजे का एहसास तक नहीं था। हालांकि उसे उस उम्र में प्यार और तवज्जो की ज़रूरत थी। फिर वो बड़ी हुई, बदतमीज़ी करती, उसे किसी का भी लिहाज़ नहीं था। फिर मेरा दिल करता कि वो मुझसे बातें करे, लेकिन उस वक्त वक्त मेरे हाथ से निकल गया था और मैं कुछ ना कर सकी। फिर तुम्हारी और शाहज़र की शादी के बाद वो और हटधर्म हो गई। और तुम्हारे साथ भी ज़्यादतियाँ करती रहती, लेकिन मुझे पता है वो अंदर से बहुत डरी सहमी रहती थी और मैंने भी तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया। हालांकि मैं इबादत भी करती थी, नमाज़ भी पढ़ती थी, लेकिन फिर भी इस पर अमल ना कर पाती। मुझे खुदा की इस हिकमत अमली की समझ आई कि वो बेहतर लेकर बेहतरीन देता है और मैं जितना भी इस रब का शुक्र अदा करूँ कम है। मेरी ख़ताओं पर हो सके तो मुझे माफ़ कर देना। जिस तरह तुम्हारे मैके वालों ने अरीबा को अपनाया है, बेशक वो आला ज़र्फ़ हैं कि बेकसूर होने के बावजूद उन्होंने अपनी हमें कुछ भी नहीं कहा और मैं सच्चे दिल पे एतराफ़ करती हूँ कि तुम एक आला ख़ानदान आला ज़र्फ़ ख़ानदान की बेटी हो। और तुम्हारी तरबियत भी तुम्हारी माँ ने आला की। जिस तरह तुमने मेरा ख्याल रखा, इतनी सारी मुलाजमाएँ होने के बावजूद मेरे सारे काम खुद किए और अपने हाथों से ख़ानदानी कंगन उतार कर उसे पहनाए और इसके हाथ चूम लिए। ईशल के मुँह से एक पुरसकून सांस खारिज हुई। क्योंकि आज उसे अपनी कही गई रियाज़त का फल मिल चुका था। बी जान कहे के कहे लफ्ज़ों की सूरत में, क्योंकि वो अपने रब का जितना भी शुक्र अदा करती कम था। उसे अब इस घर में बेपनाह इज़्ज़त मिल गई थी। गोल्डन कलर की मैक्सी के साथ रेडिश इसमें जच रहा था। ज़ावर ने भी गोल्डन कलर की शेरवानी पहन रखी थी। आंटी, बीबी जान और ईशल अभी तक नहीं आए थे। वो बिस्मा आंटी से धीमे लहजे में बात करने लगी थी। वलीमे को फंक्शन वलीमे का फंक्शन उन्होंने अपनी हवेली में ही रखा था। सारे अरेंजमेंट वगैरह सरदार मीर खान ने बहुत अच्छे करवाए थे। वो आज भी गहरी घबराई हुई थी कि इतने में उसे ईशल और अनाबिया नज़र आई। बिस्मा बेगम ने जल्दी से स्टेज से इतने से बी जान और अनाबिया से मिलने के बाद उन्होंने ईशल को ज़ोर से खुद में भेज लिया था। कैसी है मेरी बच्ची? वो जज्बाती होकर गले लगी थी। तुम खुश तो हो ना? उन्होंने बी जान और अनाबिया को स्टेज पर जाते हुए उससे अकेले में सवाल किया था। क्योंकि माँ थी तो उसके दिल उनके दिल में वसवसा था। वो उनकी आंखों में आंसू देखते हुए बोली, जी मम्मा मैं बहुत खुश हूँ।
और तो और जो रब ने मेरे लिए आज़माइशें रखी थी, इन आज़माइशों से सौ गुना बढ़कर मुझे खुशियाँ मिली हैं जो वो मुझ पर मेरा रब लाया था। मैं उस उनका जितना भी शुक्र करूँ कम है। या तो खुशी के आंसू ये तो खुशी के आंसू हैं। सरदार मीर खान शाहज़र से खुशगपियों में मसरूफ़ थे। ईशल की बात सुनते उनके पास आए और उसके सर पर हाथ रखा, जो अपने बाबा के सर पर हाथ रखते इनके गले से जा लगी जा लगी और उनकी आंखों में आंसू आ गए। ओ मेरी पगली धी रानी क्यों रो रही है? ईशल ने जब अपने बाबा को वो पहली वाली ट्यून में आते देखा तो मुस्कुराकर फिर से इनके गले लगी थी। बाबा बाबा not fair वो Zawar Baba is not fair. Zawar stage से नीचे उतरा उतरता हुआ इनकी तरफ आते हुए बोला, आप इस छिपकली की वजह से मुझे इग्नोर कर रहे हैं। वो खफा हुआ था। बाबा देखें ना, ये मुझे छिपकली कह रहे हैं, उन्हें समझाए ना, उसने जावर की तरफ देखकर मुंह बसोड़ते कहा, जिसने बिस्मा बेगम को बेगम को हग किया हुआ था। पीछे खड़ा शाहज़र इनकी बातें सुनकर मुस्कुरा मुस्कुराया था। बरखुरदार मेरी धी रानी को तंग मत करो और वैसे भी अक्लमंदी का सबूत दो, क्योंकि कुछ दिनों बाद तुम्हारे सर पे ज़िम्मेदारियां बढ़ जाएंगी। वो बाबा की वो बाबा की बात सुनता ईशल के पास आया और इनके सर पर शफ़क़त भरा हाथ फेर कर उसे गले लगा लिया था। जबकि सरदार मीर अली ख़ान शाहज़र को लेकर मेहमान खाने चले गए और बिस्मा बेगम स्टेज की तरफ बढ़ गई थी। आपी आपके हाथ पर क्या हुआ? अनाबिया शौक होकर इसके जला हाथ देखकर पूछने लगी। कुछ नहीं, अपने कपड़े प्रेस करते वक्त जल गया। वो धीमे लहजे में बोली। आपी ज़ावर भाई तो आपके साथ ठीक है ना? अनाबिया अंदेशों में गिरते हुए बोली बोल रही थी। वो तो ठीक है, मेरी ज़ात में जो अधूरापन है वो कोई भी मुकम्मल नहीं कर सकता। वो सिर्फ सोच ही सकी थी। आपी बताएं ना। वो इसका कंधा हिलाते हुए बोली। ठीक है ठीक हूँ, तुम परेशान मत हो। वो उसे इत्मीनान दिलाती हंसते हुए ईशल और ज़ावर को देखने लगी। ज़ावर मुस्कुराता हुआ उसे एकदम से अच्छा इतना अच्छा क्यों लगा? उसे खुद भी समझ नहीं लगी। ज़ावर की नज़र जब उसे उस पर पड़ी तो वो उसे आंख कर गया, जबकि अरीबा ने घबराकर निगाह चुरा ली थी। आपी देखें ज़ावर भाई मुस्कुराते हुए कितने क्यूट लगते हैं और आपको देखकर आंख मार शर्म करो और ज़बान बंद करो। वह अनाबिया को कौनी मार गई, जबकि ज़ावर इसकी हरकत देखकर मुस्कुरा कर रह गया।
सर प्लीज़ कपल फ़ोटोग्राफ़ी बनवानी है। एक फ़ोटोग्राफ़र ज़ावर के पास आकर बोला। Sure sure why not Zawar ने अपनी मखसूस मुस्कुराहट से जवाब दिया था। जबकि ईशल फ़ोटोग्राफ़र को इस तरफ आता देख बातें करती नाबिया और अरीबा की तरफ बढ़ गई थी। मैम प्लीज़ सर के कंधे के कंधे के पे सर रखें। फ़ोटोग्राफ़र ने दो तीन बार उसे बताया कि वो ज़ावर के कंधे पर सर रखे। वो फ़ोटोग्राफ़र की बात सुनकर घबराई थी। उसका कोई रिस्पांस देख पाता रिस्पांस ना पाता देखकर फ़ोटोग्राफ़र इसके पास गया कि उसे बता सके। जबकि अरीबा तो फ़ोटोग्राफ़र को देखकर गैर महसूस मखसूस अंदाज में ज़ावर के पीछे हो गई। ज़ावर इसको डरता देखकर मुड़कर इसको अपने साथ लगा गया था। जबकि फ़ोटोग्राफ़र ने पीछे होकर जल्दी से तस्वीरें बना ली और फिर ज़ावर ख़ुद फ़ोटो बनवाने में इसकी हेल्प करता रहा। फ़ोटोग्राफ़र बताता रहा था, फिर लास्ट में सबकी फैमिली फ़ोटोग्राफ़ी बनाई गई थी। मैं शिकार पे जा रहा हूँ, मुझे इतला करने नीचे तक अलविदा मुझे अलविदा करने नीचे तक नहीं आएंगी आप? वो वाइट सूट पहने सूट पहने ब्लैक शाल लिए किसी रियासत का शहज़ादा लग रहा था। अरीबा ने दिल ही दिल में उसकी नज़र उतारी क्योंकि उसे एक महीना हो गया था इसके साथ रहते। कभी इस शख्स ने उसे गुस्से में बात नहीं की थी। वो उसकी परवाह करता था, उसका ख्याल रखता था। उसके दिल पर बड़ा सख्ती से डेरा जमा गया था। अरीबा को उसे मुँहज़ोर मुँहज़ोर मोहब्बत नहीं हुई, लेकिन वो जब कमरे में न होता तो उसे कमरा काट खाने को दौड़ता था। उसके दिल को उसकी आदत हो गई थी। वो कहते हैं आदत मोहब्बत से ज़्यादा ख़तरनाक होती है। ऐसे क्यों देख रही हैं, नज़र लगाएंगी क्या? वो उसे अपनी तरफ देखता हुआ बोला। नहीं, मैं पीछे वाल पे देख रही थी। वो संजीदा सी बोलने लगी। तो वाल पे भी मेरी पिक लगी हुई है। मुझे नहीं पता कि आप मेरी तस्वीरों से भी मोहब्बत करती हैं। वो शरारती शरारती भरे लहजे में बोल बोला था। आपको देर हो रही है, जाएं ना आप। वो अपनी चिप्स मिटाते हुए बोली जबकि वो इसके पास आया और इसके हाथ पर की पुश्त पर लम्स छोड़कर अपनी मखसूस मुस्कुराहट लिए वो दरवाजे से निकला। वो भी इसके पीछे आई। वो आगे आगे चल रहा था जब कान के पास फूंक की आवाज़ आई। उसके थोड़े से बाल उड़े थे। इसने बगैर ताख़ीर किए चेहरा मोड़कर देखा। वो कुछ पढ़ रही थी। उसको अपनी फ़िक्र में ढलता देखकर ज़ावर के चेहरे पर खूबसूरत मुस्कुराहट आई थी। ज़ावर को गए तीन घंटे हुए थे। वो पौधों को पानी देने लगी थी। आंटी बाहर ही चेयर पर बैठी थी। सरदार अमीर अली ख़ान शहर गए हुए थे। वो छोटे छोटे गमलों को उठाकर तरतीब से रख रही थी क्योंकि वो छोटे मोटे अब काम अब करने लगी थी। बीबी जी, ज़ावर साईं को गोली लग गई है। वो एक मुलाजिम घबराया हुआ इनके पास आया था।
वो उसे बख्शू हॉस्पिटल लेकर गया है। बख्शू का फ़ोन आया था, उसने बताया। ये ये बकवास क्यों कर रहे हो? बिस्मा बेगम अपने दिल की दिल को थाम कर हल्का हल्का गई थी। उनके मुंह से बात ही निकल ही नहीं रही थी। यह खबर सुनते ही गमला अरीबा के हाथ से गिरता इसके पाँव पर लगा था। वो वहीं गिर गई थी। वो बेहोश होकर गिरी। बीबी जी वो दो मुलाजमाएँ दौड़ती हुई आई और उसे बमुश्किल सोफे पर लटाया, जबकि बिस्मा बेगम खुद परेशान थी तो वह अरीबा को कैसे संभालती। बीबी जी मुलाजमा ने अरीबा के मुंह पर पानी हाथों से पानी फेंका, जिससे वो होश में आई थी। ज़ावर कहाँ हैं वो वो ठीक तो है ना? वो जैसे पागल हो हो गई, इधर उधर देखने लग पड़ी। कोई जवाब न पाता देखकर भागती हुई अपने रूम में चली गई थी। वज़ू किया, नमाज़ पढ़ी और दुआ मांगने लगी। है अल्लाह, मैं मैं तेरे फ़ैसले से मुतमईन हो गई हूँ। तू जानता है मैं मेरा वाहिद सहारा मेरा मेरा शोहर है। है अल्लाह, इनके यानी बग़ैर कुछ कुछ नहीं हूँ। वो मेरा आखिरी सहारा है। वो ना हो कि तो मैं कैसे जीऊँगी। है मेरे रब, बेशक मेरी ज़िंदगी भी उनको लगा दो। है मेरे अल्लाह, इनमें इसमें तेरी मसलहत होगी, पर है मेरे मेरे रब को सेहत दे, सेहत दे, ज़िंदगी दे। वो टूटे लहजे में दुआ कर रही थी। मामा भी चली गई, बाबा भी चले गए, वो चले मुझे छोड़ कर चले गए तो मैं कैसे जीऊँगी। बिस्मा बेगम खुद परेशान थी। उन्होंने सर सरदार मीर खान को फ़ोन मिलाया जो कि बंद जा रहा था। इसके रूम में आई, उसे हिचकियों से रोता देखकर दवाएं करते हुए देखा तो चली गई। उन्होंने ईश्वर को भी फ़ोन करके बता दिया, बीबी वो मामा का फ़ोन आया था। क्या हुआ, इतनी घबराई हुई क्यों हो? शाहजर जो कमरे में ही आ रहा था उसे भागते हुए देखा, वो बमुश्किल अपने असार में लिया। वो मामा का फ़ोन आया है, भाई को गोली लगी है, वो अपने बेरब्त लहजे में बता रही थी, जबकि शाहजर को समझ आ आ गई थी। पानी पियो। वो उसे बेड पर बैठाता पानी देता हुआ बोला, कुछ नहीं होगा ज़ाबर को, अल्लाह बेहतर करेगा। तुम अपनी हालत देखो, संभालो खुद को। वो बेड पे बैठ के उसे अपने सार में ले गया था। ना ना, मुझे मामा भाई के पास जाना है, प्लीज़ मुझे ले चलें। वो उससे फिर से तड़पती हुई दूर हुई थी। अच्छा सब्र, मैं ज़ावर को ट्राई करता हूँ। उसे बेड पे लिटाता खुद इसके साथ बैठ के फ़ोन निकाला और ज़ावर को कॉल करने लगा। अस्सलाम वालेकुम। कुछ देर खामोशी के बाद उसकी आवाज़ आई। वालेकुम सलाम, कहाँ हो तुम? ठीक तो तुम ठीक तो हो? ज़ावर शाहजर भी फ़िक्रमंदी में पूछा था। हाँ यार, हॉस्पिटल में हूँ, गोली कंधे को छूकर निकली है, डॉक्टर ने बैंडेज कर दी है, बस घर निकलने लगा हूँ। क्या हुआ, कोई गड़बड़ कोई क्या हुआ कोई लड़ाई झगड़ा तो नहीं हुआ या कोई दुश्मनी वगैरह? नहीं यार लड़ाई झगड़ा क्या होना है सीधा सा बंदा हूँ मुझे किसी ने क्या कह किसी ने कहकर क्या करना है और मुझसे किसी की दुश्मनी। शिकार करते वक्त दोस्त से दोस्त से गलती से लगी ही वो बेफिक्री से बोला। दोस्त ही है या फिर कोई? शाहज़र चूँकि सरदार था इसलिए पहचानता था। यार अपना यार था बहुत पुराना।
शिकार करते वक्त दोस्त से गलती से लग गई है वो बेफिक्री से बोला। दोस्त ही है या फिर कोई और? शाहज़र चूँकि सरदार था इसलिए पहचानता था। यार अपना यार था बहुत पुराना और काफ़ी गहरा। फिर तो तुम्हें दुश्मन दुश्मन की कोई ज़रूरत ही नहीं है। शाहज़र उसके सादा से लहजे को भांपते हुए बोला जबकि ये हकीकत शाहज़र के ऊपर नए परतें खोल गया था। मेरी बात करवाएं ना भाई से। ईशल ने उनको इतनी देर बातें करते हुए देखा तो रह ना सकी। यार वीडियो कॉल करो तुमने मेरी मासूमा को ऐवें फ़िज़ूल में परेशान किया है बात कर करो ताकि इसकी तसल्ली हो। थोड़ी देर बाद ज़ावर ने वीडियो कॉल कॉल बैक की थी। अस्सलाम वालेकुम भाई आप कैसे हैं? मैं ठीक ठीक तो है ना? ईशल की आंखों में आंसू आ गए हैं। छिपकली मैं बिल्कुल ठीक हूँ ये देख लो मेरा बच्चा ਐਵੇਂ परेशान ना हो। ज़ावर ने अपने बाजुओं पर कैमरा करके उसे दिखाया। वैसे तुम्हें किसने बताया? ज़ावी भाई मामा ने मुझे बताया था वो बहुत परेशान थी। ईशल ने वजाहत दी। अच्छा मेरा बच्चा परेशान ना होना मैं घर जाकर कॉल करता हूँ। उसने बमुश्किल अपना गुस्सा कंट्रोल किया था। जी जी ठीक है ओके अल्लाह हाफिज़। वो फ़ोन बंद कर गई थी। अब तो खुश हो ना? शाहज़र ने कहकर इसके माथे पे अपने लब रखे थे। जी मैं खुश हूँ। ईशल ने सर इसके सीने से टिकाते हुए कह रही टिकाते हुए कह रही थी। ना खुश ना खुद परेशान हो और ना मेरे बच्चे को परेशान करो। इसके कान में हल्के से गंभीर लहजे में कहा था। साहब जी चलें गाड़ी बाहर है। ड्राइवर भागता हुआ आया। घर में तुमने बताया है? वो इसकी बात को इग्नोर करता जो गुस्सा ज़ब्त किया था वो सारा ड्राइवर पे निकाला। साहब जी मैंने तो शरफू को बताया था। चलो छोड़ो चलो घर चलो। उसके सामने एकदम से इसके चेहरे के आगे अरीबा का अक्स लहराया था। वो उसको डरा हुआ देख अपना लहजा नरम बना गया था बनाकर बोला। मेरा बेटा आ गया क्या हुआ है? बिस्मा बेगम खुशी और गम के मिले जुले तासुरात में बोली थी। मामा मैं ठीक हूँ मामा बस थोड़ा सा ज़ख्म ज़ख्मी हुआ है कंधा बाकी सब ठीक है। वो माँ को प्यार करता हुआ बोला जो बहुत परेशान थी। मामा अरीबा को तो किसी ने नहीं बताया? उसने अपना खदशा ज़ाहिर किया।
बेटा, सबसे ज़्यादा तबीयत तो इसी की बिगड़ी है। कब से रो रो कर दवाई मांग रही है। इसका पाँव भी काफ़ी ख़राब हो गया है। उसने अपनी हालत बहुत ख़राब कर ली है। तुम जाओ मेरा बच्चा, मैं तुम्हारे लिए सूप और खाना वगैरह भिजवाती हूँ, आराम करो। इतना ज़्यादा मेरे बच्चे का खून निकला है, माँ थी वो रोए रोए लहजे में बोली। मम्मा मुझे कुछ नहीं हुआ, आप परेशान मत हो। ज़रा सा खून निकला है, उसे ज़रा सा खून कहता है, इतना सा मुंह निकल आया है तो तुम्हारा। जाओ जाकर आराम करो और कपड़े नीचे किसी रूम में चेंज करके जाना, अरीबा परेशान हो जाएगी, तुम्हारी हालत देखकर डर जाएगी। वो इसके कपड़ों की तरफ देखकर इशारा कर रही थी, जबकि वो फिर कोई पंद्रह मिनट में कपड़े चेंज करके अपने कमरे की तरफ चला आया था। अंदर दाखिल हुआ तो वो बेड पर नहीं थी। उसने आगे पीछे निगाहें दौड़ाई तो वो नीचे जाए नमाज पर सजदे की सूरत में पड़ी सिसक रही थी। जावर धीमा सा चलता बड़ी मुश्किल से इसके पास से नीचे ज़मीन पर बैठा, क्योंकि उसका पूरा बाजू हरकत नहीं कर पा रहा था, जो उसके पास से बैठने से भी नहीं उठी थी। आप ठीक तो है ना? उसने हाथ इसके कंधे से रखा कंधे पे रखा था। आप आ गए। वो पहले इसके चेहरे को एक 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 नक्श को छूती हुई बोली, फिर झट से इसके सीने से लगी थी और मजबूती से पकड़ लिया, जैसे वो कहीं गायब ना हो जाए। और ज़ावर तो पहली दफ़ा इसकी पेशकदमी से हैरान हुआ था। एक खुश खुशगवार एहसास उसको छू छूता हुआ गुजरा था। मुझे लगा आप मुझे छोड़कर अल्लाह के पास चले जाएंगे, मामा की तरह। मुझे हर कोई छोड़कर चला जाता है। उसकी आंखें बहुत ज़्यादा तरन्नुम हो रही हुई थी। वो उसके साथ लगी सिसक सिसक कर रो रही थी। क्या क्या हुआ है आपको? आप इतनी ज़्यादा क्यों रो रही हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। वो उसे अपने से अलहदा करता इसका मुंह अपनी तरफ करके बोल रहा था। अरीबा ने जब उसे अपने करीब देखा, जैसे इसके ज़िंदा होने के यकीन से पीछे हट के अपने खोल में खोल में सिमटी थी और फिर से जानमाज पर बैठी, वो शर्मिंदा हो गई। वो तो बिल्कुल ठीक था, कहीं कोई भी ज़ख्म नहीं था। शाल किए वो जैसे गया वैसे ही आया था। आप ऐसे बिहेव कर रही हैं जैसे मैं कोई गैर हूँ। वो इसके पीछे हटने से और एकदम से दूर होते वो हैरान हुआ। फिर वो फिर भी कुछ न बोली। मेरी बात का जवाब दें, वो कहता हुआ इसके पास पड़ा पास हुआ था। अरीबा इसको अपनी जानिब झुकते पीछे हुई थी। इसके झटकते पीछे हुई थी। इसके चेहरे के आगे जैसे लाली का अक्स आया। ज़ावर मुस्कुरा के इसके पास हुआ। अल्लाह का वास्ता तुम्हें मेरे पास से हट जाओ, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ। वो ये कहती चीखी लग, चीखने लगी। आज कितने दिनों बाद फिर से इस पर दौरा पड़ा था। वो इसकी बात सुनता परेशान हुआ कि क्या आपको इस अब की बार वो फ़िक्रमंदी से इसके पास हुआ था।
चटा है घटिया इंसान, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई थी? ज़ावर को उसे हर चीज़ की उम्मीद थी, पर ये नहीं क्योंकि थप्पड़ इसके मुंह पर पड़ा था। आप होश में तो हैं? अब की बार उसे झंझोड़ झंझोड़ गया था। वो जैसे इसके झंझोड़ने से होश में आई थी, वो एकदम से होश खामोशी और डर कर उसे देखने लगी, जिसके तासुरात ख़तरनाक हद तक सख्त थे। हद है, पूरा एक महीना हो गया आपका मेरे साथ रहते, कभी मैंने आपको छुआ भी है? मैं आपके साथ नरमी से पेश आता रहा कि आपके आपके साथ कुछ क्लैशेस चल रहे हैं। मैंने आपको कभी बिलावजह तंग नहीं किया, जब भी किया आपकी ख्वाहिश का एहतराम किया, लेकिन आप मेरे सर पर चढ़ गई हैं। लेकिन नहीं बीबी, अगर आप इस रिश्ते से खुश तो खुश तो खुश नहीं तो कोई मसला नहीं है। आप अपनी मर्ज़ी से इससे गैर यकीनी रिश्ते से छुटकारा पा सकती हैं। मैं आपसे कोई तूफ़ानी किस्म की मोहब्बत नहीं करता जो आपकी राह में बिछ जाऊँ। मैं जब भी आपके नज़दीक आता हूँ आप ऐसे रिएक्ट करती हैं जैसे मैं कोई हवस परस्त बंदा हूँ। मैंने अपनी माँ बाप की खुशी के लिए आपसे शादी की है। मैं मरा नहीं जा रहा था आपसे शादी के लिए। जैसे उसका ज़ब्त टूट पड़ा था। वो ये कहते हुए उठ के खड़ा होने लगा, लेकिन बाजुओं के दर्द की वजह से वो खड़ा नहीं हो पा रहा था। कंधे पे हाथ रखता वो वहीं बैठ गया था। क्या हुआ है आपको? अरीबा ने उसको अपने कंधे पर हाथ रखकर बर्दाश्त करते हुए देखा तो जल्दी से इसके पास आई और इसके उसके हाथों पर अपना हाथ कांपता हाथ रखा। हाथ उसने कंधे पर रखा हुआ था। आप दर्द दें जो आपका काम है, मरहम रखना आपके बस की बात नहीं। वो ये कहता उसका हाथ ज़ोर से झटकता उठ खड़ा हुआ था। आप शाल उतार के बेड पर अब शाल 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 उतार के बेड पर बैठा। अरीबा ने एक नज़र उसे देखा जिसके वाइट कुर्ते पे खून हल्का खून लगा हुआ था। ये क्या हुआ है आपको? वह हलकला हलकला कर इसके पास आती पूछने लगी। यकीन माने सिर्फ गोली लगी है, मरा नहीं हूँ। मैं कुछ देर पहले के अमल को पीछे छोड़ती उसके पीछे गई थी। अल्लाह ना करे आपको मेरी उम्र भी लग जाए। ज़ावर में के लफ्ज़ों ने जैसे इसका दिल खींच लिया था। ये हमदर्दी कितनी देर चलेगी मिस अरीबा? एक घंटा, दो घंटे, दो घंटे। वो अपने कंधे वो अपने कंधे के दर्द को कंट्रोल करता तलखी से बोला था। अरीबा उसकी आवाज़ से शर्मिंदगी की अथाह गहराइयों में चली गई थी। उसे अफसोस हुआ कि जितने भी उसे दौरे पड़े वो उनके दौरान अनाबिया को मार देती थी, लेकिन उसको कोई जवाब न देता कि दरवाज़ा नाक हुआ तो अरीबा ने दरवाज़ा खोला था। बीबी जी, ये साहब के लिए मुलाजमन ट्रे उसे थमाई थी जिसमें अंडे, सूप और फ्रूट वगैरह थे। वो एक हाथ में ट्रे पकड़ती और दूसरे हाथ से दरवाज़ा बंद करती अंदर आई थी। उसको देखा जो शर्ट जो अब शर्टलेस था और अपना कंधा देख रहा था जिस पर पट्टी हुई थी। वो अपने ज़ख्म का मुआयना कर रहा था। वो पट्टी खोलने लगा था। ये आप क्या कर रही हैं? ऐसे तो ज़ख्म और ख़राब हो जाएगा। वो बहुत परेशान में इसके करीब हुई थी। तो होने दें, आपको क्या मसला? वो तल्ख़ लहजे में बोला। उसने जल्दी से ट्रे साइड टेबल पर रखी और ख़ुद इसके कंधे पर ज़ोर से हाथ रख लिया था। मैं आपको हरगिज़ ऐसा नहीं करने दूंगी। वो उसे अपने हाथों की पट्टी खोलते हुए देख इसके दोनों हाथ पकड़ लिए और काफ़ी मज़बूत लहजे में बोली, हाथ हटाएं अपना। वो उसकी तरफ देखता काफ़ी खून आलूद नज़रों से घूर कर बोला वो और बागौर उसे देखा। उसे ये अरीबा बहादुर दिखाई दी जिसने फिर भी नहीं हटाया था। फिर वो खामोश हो गया था। ये खा लें। उसकी तरफ से कोई पेशकदमी ना पाता देख कर वो ज़बरदस्ती थोड़ा खिलाया खिलाया पिलाया था। सर्दी काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा है, आप कोई चीज़ ले लें, नहीं तो आपको ठंड लग जाएगी। वो इसकी फ़िक्र में घुलते हुए कहने लगी। वो अलमारी के पास गई और इसके लिए ब्लैक कलर की शर्ट लेकर आई और इसके पास रखी थी। आपकी हेल्प करूं? वो उसे देख कर झिझक कर कहने लगी। नहीं मेरे बाजू पे नहीं मेरे बाजू पे गोली लगी है, मेरे हाथ टूटे टूटे हैं, मैं पहनूंगा। वो ये सब सख्ती से कहता पहनने लगा और फिर मुश्किल से पहनकर सो गया था। तो लाइट्स बंद करती अरीबा भी सोफे पर चली गई थी। ये सोचे उसे किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ सकती है। रात को उसकी आंख खुली। उसने टाइम देखने के लिए लाइट्स ऑन की। उसे सर्दी सी लग गई थी क्योंकि दोपहर हल्की सी बारिश के से काफ़ी हद तक ठंड बढ़ गई थी। वो सर्दी से बचने के लिए इसकी तरफ बेड पे इसकी तरफ बेड पे चली आई। ज़ावर हल्की सी कड़ाक की आवाज़ सुनाई दी पर उसकी जानिब से गहरा सुकूत देखकर कंबल हटा दिया। उठें प्लीज़। उसने एक दफ़ा दो दफ़ा पुकारा पर कोई जवाब न आया। ज़ावर उठें प्लीज़ आपके ज़रा ऊंची आवाज़ दी लेकिन हनूज़ खामोशी थी। इसका चेहरा बहुत ज़्यादा सुर्ख हुआ हुआ था। सांस भी मामूली से मामूल से हट कर चल तेज़ चल रही थी। उसकी लबों के ऊपर पपड़ी जमी हुई थी। वो बहुत ज़्यादा खौफज़दा हुई। आप आप ठीक हैं? उसका माथा और गाल छुआ तो वो जैसे तड़प उठी। उसका चेहरा किसी तंदूर की तरह तप रहा था। और इसकी जान तो गोया सूली पर लटकी थी। इसके दिमाग का बिल्कुल काम करना नहीं कर रहा था। वो क्या करे क्योंकि इस इलाके का नया सरदार बिल्कुल निढाल पड़ा हुआ था। इसने जब इसकी हालत देखी तो ठंडा पानी ले आई कि उसकी पट्टियाँ कर सके। वो पानी जो हाथ से लेकर आई वही वो ठंडा था क्योंकि सर्दी की शिद्दत ज़्यादा ज़्यादा थी। फिर उसने भिगोकर अपने पहले उसकी कुशादा पेशानी पर रखी, फिर गाल पर और फिर हाथ और पाँव के तलवों पर तकरीबन एक घंटा वो पट्टियाँ रखती रही। और साथ में आयत का आयात का विर्द भी करती रही, इस पर फूंकती थी। वो तप रहा था। कुछ देर बाद वो इसको अपने करीब देखा तो हल्की सी आंखें खोलकर उसे पानी मांगा तो वो जल्दी से उठी और अपना छोटा सा पंसुरता लेकर पंजसूरा शरीफ लेकर आई मज, आई मजमुआ वज़ाइफ वगैरह और इसमें से देकर बुखार वाली आयात वगैरह दम करके फूंका और अब फिर इसके पास चली आए। उससे हिलाया था। वो हना हनाकत के मारे उठ नहीं पा रहा था। उसने हिलाकर उठाने की कोशिश की, वो थोड़ा सा उठा और उसे उठा भी नहीं सकती थी। वो इतना मजबूत चट्टानों जैसा सख्त मर्द था। उसने ने बमुश्किल अपने दोनों कमज़ोर बाजुओं से सहारा दिया था और पानी पिलाकर इस, उसका सर अपनी गोद में रखा था। उसका बुखार हल्का तो हो गया पर ज़्यादा नहीं, इतना ज़्यादा नहीं। वो शिद्दत के आलम में इसके ठंडे हाथों को थामता, कभी अपने गालों पर रखता तो कभी सीने पर, और फिर वो इधर ही बैठी इस पर दम करती रही, पढ़कर फूंकती रही जब तक उसका बुखार टूटा नहीं था।